आज हम बनाएंगे कच्चे केले की मछली के स्वाद वाली बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। जो लोग Kele ki sabji खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी बड़े शौक़ से और मांग करके खाएंगे। और आप इसे चावल, पराठा या रोटी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। आप इस सब्जी को गेस्ट के लिए भी बना सकते हैं, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने आधा किलो केला यानी कि चार केला लिया है। ये बिल्कुल फ्रेश केला है। हमने केले को अच्छे से धो करके और साफ़ कर लिया है। तो पहले हम केले के दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा काट करके हटा देंगे और फिर हम इसके छिलके हटाएंगे। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो के रिगार्डिंग कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। मैंने यहाँ पर सभी केले को छील लिया है, तो इसको अब हम काटेंगे। तो काटने के लिए हम एक केले को लेंगे और इस तरीके से इसे लंबे लंबे और पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेंगे और फिर इसे हम बीच से काट लेंगे। आप चाहें तो इसे बीच से ना काटें, इसे बड़े बड़े पीसेस में भी रख सकते हैं। देखिए, मैंने सभी केले को कट कर लिया है। तो अब हम इसके ऊपर कुछ मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच Kashmiri mirch powder ऐड करेंगे। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च की जगह लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। इन सभी को हम हाथ से अच्छे से मिला लेंगे, जिससे कि केले के ऊपर मसाले की coating अच्छे से हो जाए। मैंने मसालों को अच्छे से मिला लिया है और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम gravy के लिए मसाले देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर लेंगे 8 कली लहसुन, एक छोटी चम्मच राई, एक छोटी चम्मच सरसों, 2 हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। इन सभी को हम ग्राइंड कर लेंगे। अब इधर हम केले को फ्राई करने के लिए कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें 2 टेबलस्पून सरसों के तेल को डालकर धुआं आने तक गर्म होने देंगे। अब तेल को हम कढ़ाई में इस तरीके से हिलाकर चारों तरफ फैला लेंगे और एक बार में जितना केला कढ़ाई में आ जाए उतना डालकर हम फ्राई करेंगे। फ्राई करते समय हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और थोड़ी देर बाद इन्हें पलटकर दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि केला कढ़ाई से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अगर आप कढ़ाई को अच्छे से गरम करेंगे और तेल को पूरे कढ़ाई में अच्छे से फैला लेंगे तो केला नहीं चिपकेगा। केला को अब हम दूसरी साइड से भी पलटकर फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ केला हमारा फ्राई हो गया है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के सभी केले को फ्राई कर लेंगे।
मैंने यहाँ पर कढ़ाई को साफ़ कर लिया है और बचे हुए तेल को छान करके ले लिया है। इसे हम वापस कढ़ाई में डालेंगे और तेल गरम होने पर इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच सरसों और एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा डालकर इसे चटकने देंगे। फिर हम इसमें एक सूखी लाल मिर्च और दो कली कटे हुए लहसुन डालकर इसे 10 सेकेंड के लिए भून लेंगे। और अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालकर दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। प्याज हमारा भून गया है, अब गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें तीन चौथाई छोटे चम्मच Kashmiri mirch powder और तीन चौथाई छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे मिला लेंगे। और अभी हम गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, नहीं तो हल्दी और मिर्च हमारे जल जाएँगे। तो अब हम इसमें पीसे हुए मसाले ऐड कर लेंगे। मैंने मसालों को पीसते समय उसमें दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालकर सभी को एक साथ ग्राइंड कर लिया था। और मसाले को हम डाल देंगे और इसे 10 से 12 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। मसाला हमारा जितना अच्छे से भुनेगा, gravy हमारी उतनी ही अच्छी बनेगी और स्वादिष्ट बनेगी। मसाला हमारा भून गया है और अब हम इसमें एक टमाटर के पेस्ट को ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो टमाटर को छोटे-छोटे काट कर या कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। अब इसे भी हम पाँच से सात मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाला एकदम ड्राई हो गया है और कलर भी चेंज हो गया है, यानी कि मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ एक कप या एक कटोरी पानी डालकर अच्छे से मिला लेंगे। मुझे यहाँ पर पानी कम लग रहा है तो आधा कप पानी और डालकर इसे भी मिला लेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और उबाल आने का वेट करेंगे। gravy में उबाल आ गया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। ध्यान रखें, नमक हमने केले को फ्राई करते समय भी डाला है तो यहाँ हम कम ही नमक का इस्तेमाल करेंगे। और अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे और बीच-बीच में हम इसे एक दो बारी चेक कर लेंगे और मिला लेंगे। 10 मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें फ्राई किए हुए केले ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे और लो फ्लेम पर कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। केला को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि केला पहले से ही फ्राई करते समय पूरी तरीके से पक गए हैं। और अब हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके पकने देंगे।
सब्जी को हम हल्के हाथों से चलाएंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया पत्ता डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे और कवर करके दो मिनट के लिए और पकने देंगे, जिससे कि गरम मसाला का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। दो मिनट हो गए हैं और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। देखिए कितना स्वादिष्ट मछली के स्वाद वाली बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बन कर के तैयार हो गया है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। Thank you.